दांत हमारे सरीर का सबसे महतोपूर्ण अंगह होता है लेकिन इसके देख रेख न कर पाने की वज़ा से आगे कई परेसानियों का शामना करना पड़ सकता है हाला कि आज के दौर में कई डेंटिस्ट दांतों के इंप्लांटेंशन की सला भी देते हैं वहीं प्राकृतिक दांतों को हटा कर इंका इंप्लांटेंशन कराना कितना उचित है इसका जवाब जानने के लिए बीएच्यू के दंचिकित सा विज्ञान के दंचिकित तक ने अपनी कुछ विसेश राय इस तरह से रखे प्रेसेप्शन होता है जो हम लोग बेंस इंटरप्टेट करते हैं उसे दात की फंक्शनिंग अच्छा होती है तो पहला तो अगर नेचुरल है दात का फंक्शन अच्छे होगा दूसरा है कि दाख में कोई भी चीज चोटी जी बालिकी भी है वह भी हमारे ब्रेन को एदम फीड होता है पकड़ में आजाता है तिसरा वहां के हड़ी बहुत मजबूत रहती है अगर निशुरल है और चौथा है कि उमर उससे निशुरल से निशुरल दातों से उमर उसकी थीख भी मेंटेन रहती है और पांचवा है कि पूरी फंक्शनिंग जो हमारे ऊपर नीचे के जबडे का है वो उसकी तरह से एक इन प्लांट है और इहारग है इस पेशेंट के मूह में कोल भी डार्त नहीं है तो हम लोग गया इंप्लांट इस नाला है अब यह देखेंगे अपने जिक्स हो गया इसका यह फाइदा है कि जो पुराना टेंचर आम तक लोग पहनते हैं वो मुह के अंदर हिलता है और खाने चबाने पे उसका काफी समस्या होती है लेकिन इंप्लांट में क्या है कि यह जो है कि तुम फिक्स हो गया है आपको नेश्रल टीट की तरह हो गया तो इसे हम लोग इंप्लांट सपोर्टिंग जेंचर गूंते हैं तो इससे आप कुछ भी कड़ी चीजे चना और यह सब कुछ भी खा सकते हैं कहीं कोई दिक्कत है जो नेटरल टीट है और वह अपने दात नहीं अपने आप में एक जीवन होता है उसके अंधर नर्व सोती है पल्क हे से इसके पूरा एक जैसा कि मैंने बताये की जीवन होता है तो हम जब्री कुछ खाते हैं चबाते हैं फील आता है लेकिन जो बचाये सकते हैं रूट कनाल करके उसके भिहाप में नहीं जिस दाथ को अगर हम बचा सकते हैं है तो हम लोग को जो रूख कनाल ही पहले प्रिफर करना चाहिए ना की इंप्लांट को